कोरोना की जंग में लगे डॉक्टर्स और हिल्थ वर्कर्स पर हमला करने वालों की अब खैर नहीं नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है चत्रेश महरा और आप देख रहे हैं चकाचक एक्सप्रेस डॉक्टरों और आरोग्य कर्मियों पर हमला करने वाले अब नपने वाले हैं एक और पूरा विश्व जहां कोरोना संकरमंट से लड़ने और मात देने में लगा हुआ है वही भारत में इंसानियत के कई दुश्मन इस संकर्ट की घड़ी में डॉक्टर्स और हेल्थ वर्कर्स को निशाना बना रहे हैं चाहे बिहार का औरंगाबाद हो मध्य प्रदेश का इंदौर शोपुर हो उत्रप्रदेश का बरेली मुरादबाद हो जारखंड का राची हो देश के कई इलाकों में स्वास्ते कर्मियों पर पत्राव, ठूकने, बत्तमीजी करने, गालिया देने और गाड़ी एवं संपत्ती को नुकसान पहुचाने की कई शिकायते आ रही है प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी की अगवाई में बुद्वार को हुई कैबिनेट की बैठक में फैसला लिया गया है कि अब ऐसे लोगों के खिलाफ जीरो टॉलरेंस की मीती अपनाई जाएगी इसके लिए मोदी सरकार ने 123 साल पुराने कानून को आडिनेंस के जरीए बदल दिया अद्यदोश के जरीए महामारी कानून 1897 में बदलाफ कर कड़े प्रावधान जोड़े गए है केंद्रिय मंद्री प्रकाश जाबडेकर ने कानून में बदलाफ के बारे में बताया उन्होंने कहा कि महामारी कानून 1897 में बदलाफ किये गए है अब ही IPC, CRPC, NSA एवं Disaster Management Act है लेकिन ये मांग थी कि पूरे देश के लिए एक कानून बने इसलिए सरकार ने The Epidemic Diseases Ordinance 2020 लेकर आई इसके मताबिक डॉक्टरों और हेल्थ वरकर्स पर किसी ने हमला किया और गोनेगार पाया गया तो तीन महीने से पाथ साल तक की सजा होगी दोशी पाये जाने पर 50,000 से लेकर 2,000,000 रुपे तक का जुर्माना देना पड़ेगा यदि गंभीर हमला है तो 6 महीने से 7 साल तक की सजा का परावधान भी है डॉक्टर, नर्स और अन्ने मेडिकल स्टाफ के साथ बुरे बरताफ को गैर जमानती बना दिया गया है यानि ठाने में आरोपी को जमानत नहीं मिल सकेगी यदि डॉक्टर या स्वास्ते कर्मी की गाड़ी या क्लिनिक का नुकसान हुआ तो नुकसान की मार्केट वैल्यू से दो गुना वसूला जाएगा ऐसे मामलों की जाच वरिष्ट इंस्पेक्टर के स्तर पर 30 दिन में पूरा करना होगा एक साल के अंदर अदालत में इसकी सुनवाई पूरी कर फैसले का प्रावधान किया गया है परकार के इस कदम से संदेश साफ है कि डॉक्टरों और अरोगे कर्मियों पर हमला किसी भी कीमत पर बरदास नहीं होगा बाकी सटीक, सरल और सत्य खबरों के लिए जुड़े रहिए चकाचक एक्सप्रेस के साथ नमस्कार